दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आप सभी के समक्ष HANUMAN जी और ANGAD की कहानी प्रस्तुत कर रहा हूँ। आइए शुरू करते हैं। बोलो बजरंग बली HANUMAN जी की जय। HANUMAN जी और ANGAD जी दोनों ही समुद्र लांघने में सक्षम थे, फिर पहले HANUMAN जी लंका क्यों गए? ANGAD कहई जाऊं मैं पारा, जिय संशय कछु फिरती बारा। ANGAD जी बुद्धि और बल में बाली के समान ही थे। समुद्र के उस पार जाना भी उनके लिए बिल्कुल सरल था, किंतु वह कहते हैं कि लौटने में मुझे संशय है। कौन सा वो संशय था लौटने में? बाली के पुत्र ANGAD जी और रावण का पुत्र अक्षय कुमार दोनों एक ही गुरु के यहाँ शिक्षा प्राप्त कर रहे थे। ANGAD बहुत ही बलशाली थे और थोड़े से शैतान भी थे। वो प्रायः अक्षय कुमार को थप्पड़ मार देते थे, जिससे कि वह मूर्छित हो जाता था। अक्षय कुमार बार बार रोता हुआ गुरुजी के पास जाता और ANGAD जी की शिकायत करता। एक दिन गुरुजी ने क्रोधित होकर ANGAD को श्राप दे दिया कि अब यदि अक्षय कुमार पर तुमने हाथ उठाया तो तुम उसी क्षण मृत्यु को प्राप्त हो जाओगे। ANGAD जी को यही संशय था कि कहीं लंका में उनका सामना अक्षय कुमार से हो गया तो श्राप के कारण गड़बड़ हो सकती है, इसलिए उन्होंने पहले HANUMAN जी से जाने को कहा। और ये बात रावण भी जानता था, इसलिए जब राक्षसों ने रावण को बताया बड़ा भारी वानर आया है और अशोक वाटिका को उजाड़ रहा है, तो रावण ने सबसे पहले अक्षय कुमार को ही भेजा। वह जानता था वानरों में इतना बलशाली बाली और ANGAD ही है जो सौ योजन का समुद्र लांघ कर लंका में प्रवेश कर सकते हैं। बाली का तो वध श्री राम के हाथों हो चुका है, तो हो न हो ANGAD ही होगा, और अगर वह हुआ तो अक्षय कुमार उसका बड़ी सरलता से वध कर देगा। किंतु जब HANUMAN जी ने अक्षय कुमार का राम नाम सत्य कर दिया और राक्षसों ने जाकर यह सूचना रावण को दी, तो उसने सीधे मेघनाथ को भेजा और कहा, उस वानर को मारना नहीं, बंदी बनाकर लाना। मैं देखना चाहता हूँ बाली और ANGAD के सिवाय और कौन सा वानर इतना बलशाली है। HANUMAN जी ज्ञानी है, वह जानते थे जब तक अक्षय कुमार जीवित रहेगा ANGAD जी लंका में प्रवेश नहीं कर पाएंगे, इसलिए HANUMAN जी ने अक्षय कुमार का वध किया, जिससे ANGAD जी बिना संशय के लंका में प्रवेश कर सके और बाद में वह शांति दूत बन कर गए भी। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको HANUMAN जी की यह कहानी पसंद आई होगी। ऐसी पौराणिक कथाएं को जानने और समझने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना न भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में जय HANUMAN जी लिख दीजिए।